मैं हूं Modi का परिवार, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं।
सारे बोलो, जोर से बोलो, मैं भी Modi का परिवार। पीएम Modi कुछ इसी अंदाज में अपनी रैलियों में इन दिनों नारे लगवा रहे हैं। अपने भाषणों में कहते हैं, देश के 140 करोड़ लोग ही मेरा परिवार है, मेरे लिए पूरा भारत ही मेरा घर है, हर भारतवासी मेरा परिवार है। सुनने में कितना अच्छा लगता है कि देश का प्रधानमंत्री देश की आवाम को अपना परिवार कह रहा है। कितने बड़े दिल वाला प्रधानमंत्री है। लेकिन क्या यही हकीकत है? क्या पीएम Modi के लिए पूरा देश और पूरे देश के 140 करोड़ लोग उनके परिवार की तरह हैं? अगर भारत का हर नागरिक Modi के लिए उनके परिवार की तरह होता तो क्या दिल्ली जैसे शहर से ऐसी तस्वीरें आती? अगर इन लोगों को भी Modi अपने परिवार की तरह मानते तो क्या किसी पुलिस वाले की इतनी हिम्मत होती कि नमाज के वक्त सजदे में झुके लोगों को लात मारने लगता? जुमे की नमाज के वक्त अपने खुदा की इबादत कर रहे लोगों पर दिल्ली पुलिस का कोई सब इंस्पेक्टर यूं लात चलाने की हिम्मत कर लेता? उस दिल्ली पुलिस का सब इंस्पेक्टर जो सीधे तौर पर केंद्र सरकार के अधीन है, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के हाथों में जिसकी डोर है, पीएम Modi से कोई चैनल वाला पूछने की हिम्मत करेगा कि Modi जी, अगर पूरा देश आपका परिवार है तो क्या ये लोग आपके परिवार का हिस्सा नहीं है? क्यों नहीं है? कुछ मिनट के लिए सड़क के किनारे कुछ लोग अगर नमाज पढ़ने ही लगे तो क्या उनका गुनाह इतना बड़ा हो गया कि उनके साथ ऐसा बर्ताव किया जाए, धक्का मुक्की करके नमाज अधूरी छोड़ने को मजबूर कर दिया जाए, सजदे में झुके नमाजियों पर लात बरसाने का यह काम बजरंग दल के किसी लफंगे ने किया होता या वीएचपी के किसी गुर्गे ने किया होता तो हम मान लेते, क्योंकि हम इसके लिए अभ्यस्त हो चुके हैं। वो लोग तो ये काम करते ही रहते हैं। दो साल पहले भी गुरुग्राम में कई बार कट्टर हिंदुत्ववादी ब्रिगेड के हुड़दंगियों ने नमाज के वक्त लोगों के साथ बदसलूकी की, नारेबाजी की, अधूरी नमाज छोड़कर पार्कों से हटने को मजबूर किया। और यह सब हरियाणा सरकार में जो मंत्री और संतरी हैं उनकी शाह पर हुआ। और यह हो रहा है Modi जी, देश के और भी कई हिस्सों से बीते कुछ सालों में ऐसी तस्वीरें आई हैं जो इस बात का तस्दीक करती है कि आपके राज में कैसा भारत बनाया जा रहा है।
लेकिन दिल्ली में जो हुआ वो तो आपकी दिल्ली पुलिस के manojtomar नाम के एक सब इंस्पेक्टर ने किया है। वीडियो वायरल होने के बाद, सोशल मीडिया में बवाल होने के बाद दिल्ली पुलिस ने अपने नफरती इंस्पेक्टर को भले ही सस्पेंड कर दिया है, लेकिन सवाल तो यह है modi जी कि एक पुलिस वाले के भीतर इतनी हिम्मत आई कैसे? उसने सोच कैसे लिया कि नमाज के वक्त किसी को लात मारकर भगाया जा सकता है दिल्ली में? जवाब बहुत सीधा है modi जी, आम आदमी से लेकर खास आदमी तक के दिमाग में जहर की खुराक ने असर दिखाना शुरू किया है। सरकारी महकमों में बैठे बहुत से लोगों को लगने लगा है कि modi, योगी और amit shah का दौर है, मुसलमानों के साथ अगर ऐसा सलूक कर भी लिया तो कुछ बिगड़ेगा नहीं। बुलडोजर चलते हुए लोग देख ही रहे हैं। उन्हें लगने लगा है कि उल्टे हजारों लोग उनकी तारीफ के लिए उनके साथ खड़े हो जाएंगे। जो किया सही किया। Twitter पर कल देर शाम से यही तो हो रहा है। हजारों लोग उस नफरती पुलिस अधिकारी के पक्ष में ट्वीट कर रहे हैं, I stand with manojtomar। इस हैशटैग के साथ अनाप शनाप लिखकर उस सब इंस्पेक्टर के साथ खड़े होने का ऐलान कर रहे हैं लोग। सड़क पर नमाज पढ़ने वाले मुसलमानों को सबक सिखाने के लिए उसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं, उसे बहादुरी का तमगा दे रहे हैं। ऐसा लिखने वाले सारे लोग आपके ही चाहने वाले हैं modi जी। उन्हें पता है कि नमाज पढ़ने वाले, दाढ़ी टोपी वाले ये लोग आपके परिवार के नहीं हैं। जो आपके परिवार का हिस्सा है उनके साथ आपकी सत्ता, आपके मुख्यमंत्री, आपका सिस्टम कैसे बर्ताव करता है वो हम कई बार देख चुके हैं, पूरी दुनिया देख चुकी है। कांवड़ यात्रा के दौरान यूपी की सड़कें, सैकड़ों किलोमीटर की सड़कें कांवड़ियों के लिए कई दिनों तक रिजर्व कर दी जाती है, हाईवे रिजर्व कर दिया जाता है। जाने आने वाले लोगों को इतनी परेशानी होती है कि दो घंटे का सफर सात सात आठ आठ घंटे में पूरा होता है और कई दिनों तक। मैं खुद पिछले साल दिल्ली से मुरादाबाद जाने के लिए निकला और ऐसा फंसा कि छह सात घंटे लग गए दो घंटे का सफर पूरा करने। जाम में फंसता हुआ बड़ी मुश्किल से रामपुर होता हुआ कहीं पहुंचा, सिर्फ इसलिए क्योंकि पूरा हाईवे कांवड़ियों के लिए रिजर्व था, पूरी सरकारी मशीनरी उनकी सेवा में झोंक दी जाती है। हेलीकॉप्टर पर सवार सूबे के सीएम और पुलिस के अधिकारी कांवड़ियों पर फूलों की बारिश करते हैं। कांवड़ियों को भी पता होता है कि वो सब आपके परिवार के हैं modi जी, इसलिए उनके हौसले इस कदर बुलंद होते हैं कि कोई डीएम या एसपी अगर उन्हें बेलगाम होते देखकर टाइट करने की कोशिश करे तो मुसीबत अधिकारी की होगी, ये कांवड़ियों को पता होता है। जब सीएम ही आसमान से फूल बरसा रहा हो तो नीचे वाले अधिकारी या कारिंदों की क्या हैसियत।
तभी तो बीते साल बरेली में बेलगाम कांवड़ियों को कंट्रोल करने वाले एसएसपी प्रभाकर चौधरी को उनके किए की सजा मिली और चंद घंटों में उनका तबादला कर दिया गया था। वीडियो मैंने उस पर भी बनाया था, मेरे यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। एसएसपी प्रभाकर चौधरी का कसूर सिर्फ इतना था कि तयशुदा रूट को छोड़कर शोरगुल के साथ डीजे बजाते हुए, हंगामा करते हुए, हुड़दंग के साथ कांवड़ियों का एक ग्रुप मुस्लिम इलाके से गुजरने की जिद कर रहा था। पुलिस ने रोकने की कोशिश की, जिद पर अड़ गए कांवड़िए कि हम मस्जिद के सामने से ही जाएंगे। पुलिस के समझाने पर भी जब नहीं माने तो एसएसपी ने उनकी मंशा भांप कर अपनी ड्यूटी निभाई और बल प्रयोग करके उन कांवड़ियों को तयशुदा रास्ते से जाने को मजबूर किया। वहां नहीं जाने दिया गया जहां वो जाना चाहते। लेकिन मामला तो कांवड़ियों पर बल प्रयोग का था, भले ही कसूर कांवड़ियों का था, फिर भी तत्काल प्रभाव से सजा एसएसपी साहब को मिली और ट्रांसफर कर दिए गए। बीते कुछ सालों में ऐसा दर्जनों बार हुआ है जब शोभा यात्रा के दौरान, रामनवमी के दौरान या ऐसी ही किसी धार्मिक यात्रा के दौरान रास्ते में पड़ने वाली मस्जिदों के बाहर हंगामा किया गया, मस्जिदों की मीनारों पर भगवा झंडे फहराए गए या हुड़दंग किया गया ताकि तनाव, उनकी हैसियत बताई जाए। मस्जिद के बाहर यात्रा रोककर, खासतौर से डीजे बजाकर उत्तेजक नारे लगाए गए। दर्जनों पचासों वीडियो है, ये सब ऑन रिकॉर्ड है Modi जी, ये सब नए भारत की दास्तान के तौर पर इतिहास में दर्ज हो रहा है Modi जी। ये मान भी ले कि नमाज सड़कों पर पढ़ने के बजाय मस्जिदों में पढ़ी जानी चाहिए और यकीनन पढ़ी जानी चाहिए, घरों में पढ़ी जानी चाहिए, सड़कों पर ट्रैफिक को नहीं रोकना चाहिए। लेकिन अगर कहीं कुछ लोग नमाज पढ़ने आ भी गए तो उन्हें रोकने और समझाने के तरीके हो सकते हैं। कोई पुलिस वाला आकर लात कैसे मार सकता है? और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देश में नफरत का माहौल बनाया गया है, हर रोज बनाया जा रहा है। मीडिया के ज्वाइंट वेंचर के साथ मुसलमानों के खिलाफ एक ऐसा नफरत का माहौल बनाया जा रहा है कि ऐसे हर नफरती लोगों को ताकत मिल रही है। हर रोज चैनलों पर हिंदू मुसलमान वाली बहसें इसीलिए तो होती है ताकि Modi को हिंदू धर्म ध्वजाधारी घोषित करके देश में बीजेपी के पक्ष में नैरेटिव गढ़े जाएं। चैनलों को आपका ही संरक्षण प्राप्त है Modi जी, तभी तो दिन रात सिर्फ और सिर्फ आपके लिए और आपके हिसाब से काम करते हैं। संविधान विरोधी प्रवृत्ति के साथ लोकतंत्र के विचार और सांप्रदायिक सौहार्द का गला घोंटते हैं ताकि Modi जी आपका झंडा सबसे ऊंचा रहे, आपके सामने कोई टिक न सके। इन चैनलों को रेगुलेट करने वाली कोई संस्था अगर कभी पचास हजार एक लाख का जुर्माना किसी एंकर पर लगा देती है या फिर सुप्रीम कोर्ट इनके नफरती एजेंडे को लेकर फटकार लगाता है तो भी इनकी सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इन्हें पता है Modi जी हैं ना हमारे पीछे।
और जब ये सब अपने मन माफिक ही हो रहा है modi जी, आपके मन माफिक ही हो रहा है, तो फिर क्यों कहते हैं कि पूरा देश मेरा परिवार, हर भारतीय मेरा परिवार, 140 करोड़ लोग मेरा परिवार? बंद करिए ये चोचलेबाजी, ये ढकोसला। देश में ऐसा माहौल क्यों बन रहा है, ये सोचने की जरूरत है। अगर देश की 140 करोड़ आबादी आपके परिवार का हिस्सा है या आप सबको समान भाव से देखते हैं तो ये दिखना चाहिए ना modi जी। यह अनायास नहीं होता है कि कोई आरपीएफ का कोई सिरफिरा चेतन सिंह नाम का पुलिस वाला चलती ट्रेन में चुन चुनकर मुसलमानों को टारगेट करता है और गोलियां बरसाकर 3 मुस्लिम यात्रियों की जान ले लेता है। लंबी पूछताछ के बाद पता, पता चलता है कि उसके भीतर मुसलमानों के प्रति नफरत इतनी भर दी गई थी कि एक दिन उसने तय किया कि आज अपनी राइफल की सारी गोलियां चलती ट्रेन में दाढ़ी टोपी वालों को चुन चुनकर उनके सीने में, उसके जिस्म में पैबस्त कर देगा, राइफल खाली कर देगा। यह सब इस देश में हो रहा है modi जी। क्या ऐसी हिंसक वारदातों के शिकार लोग आपके परिवार के नहीं हैं? modi जी, आप भले ही 140 करोड़ लोगों को अपना परिवार बताने में जुटे हैं, लेकिन देश की एक बहुत बड़ी मुस्लिम आबादी भी है। क्या उस आबादी को अपना परिवार मानते हैं? अगर मानते हैं तो चुनाव में ये तो नहीं कहते कि कपड़ों से लोग पहचाने जाते हैं। आप चुनाव में शमशान कब्रिस्तान की बात तो नहीं करते modi जी। आपके सीएम yogi adityanath 80-20 के नारे तो बुलंद नहीं करते योगी जी। आपके गृह मंत्री Amit Shah दिल्ली की चुनावी सभाओं में ये तो नहीं कहते कि बाहरी दिल्ली में इतनी जोर से बटन दबाओ कि करंट शाहीन बाग में लगे। आपके मंत्री चुनावी सभाओं में गोली मारो सालों को जैसे नारे तो बुलंद नहीं करते। आपके सांसद और नेता आए दिन मुसलमानों के सामूहिक बहिष्कार की बात तो नहीं करते, उन्हें सबक सिखाने की अपीलें तो नहीं करते। डबल इंजन वाली आपकी सरकार के रहते हरियाणा में जिस नासिर और जुनैद को गोरक्षकों के गिरोह ने मार डाला, वो क्या आपके परिवार के नहीं थे modi जी? या बिल्किस बानो आपके परिवार के नहीं थी modi जी, जिसके साथ गैंग रेप और दरिंदगी करने वाले, जिसके परिवार के 11 लोगों की हत्या करने वाले आपकी डबल इंजन की सरकार की मेहरबानी से जेल से छूट गए थे। आप कहते हैं पूरा देश आपका परिवार है, हर भारतीय आपका परिवार है, 140 करोड़ लोग आपका परिवार है। आपके ही गुजरात जेल से बिल्किस के दरिंदों की रिहाई के बाद उन्हें फूलमाला पहनाकर मुंह मीठा कराकर स्वागत किया गया था, वो भी उसी दिन जिस दिन आजादी के अमृत महोत्सव के मौके पर लाल किले से महिला के मान सम्मान के लिए अपलच्छेदार भाषण झाड़ रहे थे।
आपकी ही पार्टी का एक विधायक उन दरिंदों को संस्कारी ब्राह्मण कहता है। बीजेपी के नेता से लेकर केंद्रीय मंत्री तक इतनी लानत मलामत के बाद भी सजा याफ्ता गुनहगारों की रिहाई के वक्त और उसके बाद उस रिहाई को जस्टिफाई करते हैं। एक मुस्लिम बेटी और मुस्लिम परिवारों के साथ हुई बर्बरता पर आप मौन साधे रहते हैं Modi जी। मैं अभी गुजरात दंगों के दिनों में आपकी भूमिका और आपकी सरकार पर लगे आरोपों पर तो बात नहीं कर रहा हूं, उस पर पहले से हजारों पन्ने रंगे हैं, एक गूगल करेगा लोगों को बहुत कुछ मिलेगा। कई किताबें लिखी जा चुकी है, बीबीसी डॉक्यूमेंट्री तक बना चुका है जिसे आप भारत में बैन भी कर चुके हैं। मैं तो उस प्रधानमंत्री Modi की बात कर रहा हूं जो विश्वगुरु बनने को लालायित है। चुनाव के पहले नया दांव चलते हुए भारत को या भारत के हर नागरिक को अपना परिवार और मैं भी हूं Modi परिवार जैसे नारे बुलंद कर रहा है। कोई तो पूछे कि बिल्किस बानो का परिवार आपका परिवार क्यों नहीं है Modi जी? बिल्किस के गुनाहगारों को सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर वापस जेल में ठेला गया और आपकी सरकार की मंशा को देश की सबसे बड़ी अदालत ने एक्सपोज कर दिया। आपको एक बार भी अगर बिल्किस के साथ हुई इतनी बड़ी नाइंसाफी पर शर्मिंदगी हुई होती तो लगता कि आप कुछ कह रहे हैं उस पर यकीन करें। शर्मिंदगी नहीं हुई तो मेरा परिवार, हर भारतीय मेरा परिवार, 140 करोड़ लोगों को मेरा परिवार कहने का ढकोसला और चोचलेबाजी चोचलेबाजी बंद कर दीजिए Modi जी। यूपी से लेकर एमपी तक में मुसलमानों के घरों पर बिना अदालती फैसले के जिस तरह से बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, उनके घरों को जमींदोज किया जा रहा है, पकड़कर जेलों में ठूसा गया है, वो आपके परिवार के नहीं है ना Modi जी। आज भी देश की जेलों में बहुत से ऐसे Muslim सड़ रहे हैं जिनके खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं मिला है। कोई उमर खालिद जेल में इसलिए सड़ रहा है क्योंकि आपकी सरकार को उसका विरोध पसंद नहीं। कोई डॉक्टर कफील खान इसलिए महीनों तक जेल में संगीन धाराओं में ठूस दिया जाता है क्योंकि उसे आपकी सरकार पसंद नहीं करती। कोई सिद्दीक कप्पन गंभीर धाराओं में जेल में 22 महीने तक सड़ा दिया जाता है क्योंकि वो Muslim है। विरोध की आवाजों को देशद्रोही, नक्सली, टुकड़े टुकड़े गैंग, खान मार्केट गैंग कहकर उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज कराने या उन्हें परेशान करके तमाम तरह के हथकंडे अपनाने का सिलसिला तो आपके ही दौर में शुरू हुआ है Modi जी। इतिहास गवाह है, सब कुछ लिखा और देखा गया है। विश्व की सबसे बड़ी पार्टी का दंभ भरने वाले बीजेपी में देश की इतनी बड़ी Muslim आबादी की हिस्सेदारी क्या है Modi जी? आपके पास दिखाने के लिए गिनती के चेहरे हैं, वही मुख्तार अब्बास नकवी, वही शाहनवाज हुसैन, वैसे ही कुछ और। इनकी भी आपकी पार्टी में क्या हैसियत रह गई है, इनसे बेहतर कोई नहीं जानता। दर्द दिल है, कह भी नहीं सकते बेचारे। तो मत कहिए कि पूरा देश आपका परिवार है Modi जी।
ये ढकोसला, ये चोचलेबाजी कोई भी समझदार आदमी समझता है। Modi जी कहते हैं पूरा देश और हर भारतीय उनका परिवार है, जबकि सच तो यह है कि बीजेपी के परिवार के भी कई नेताओं को अपने परिवार से बाहर कर दिया है Modi जी। दूसरे परिवारों के नए सदस्यों को अपने परिवार में शामिल कर लिया आपने और अपने परिवार के पुराने सदस्यों की हैसियत पर ऐसी कुल्हाड़ी चला दी है Modi जी आपने कि सहा भी न जाए, कुछ कहा भी न जाए वाली हालत उनकी हो गई है।
आप भी मेरे साथ बोलिए, मैं हूं Modi का परिवार,
जब आप अपनी सभाओं में ऐसे नारे लगवा रहे हैं, क्या आप सभी बोलिए मैं भी Modi का परिवार,
मैं हूं,
तो आपके नारे को आत्मसात करके आपको खुश करने के लिए आपकी पार्टी के उन नेताओं ने अपने Twitter प्रोफाइल में लिख दिया है मैं भी Modi का परिवार, जिनका कद आप छोटा करना चाहते हैं या जिन्हें आप पसंद नहीं करते, उन्होंने भी लिखा।
मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं।
उपाय क्या है उनके पास, बेचारों के पास? ऐसे लोगों की लिस्ट तो बहुत लंबी है सर जी। आपका डर कहें, उनकी मजबूरी। देखिए कि जिस शिवराज सिंह चौहान का आपने एमपी की कुर्सी से पत्ता साफ कर दिया, या कहें जिन्हें जबरन सीएम की कुर्सी से उतार दिया, वो बेचारे भी अपने बायोडेटा में लिख रहे हैं, अपने बायो में लिख रहे हैं शिवराज सिंह चौहान Modi का परिवार। वो वसुंधरा राजे सिंधिया जिनके पर कतरने के लिए आपने और आपके कारकुनों ने इतनी चालें चली, फिर भी वो भी कृपाकांक्षी होने के लिए लिख रही हैं वसुंधरा राजे सिंधिया Modi का परिवार। आपकी सरकार में शानदार काम करने वाले जिस नितिन गडकरी का नाम उम्मीदवार के तौर पर बीजेपी की पहली लिस्ट में नहीं है, आपसे उनके मतभेद और उनके बयानों को लेकर तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, वो नितिन गडकरी भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। पता है इसका मतलब क्या है? उन्होंने भी लिख दिया है नितिन गडकरी Modi का परिवार। राजनाथ सिंह जैसे दिग्गज नेता और मंत्री भी मन महसूस कर खुद को Modi का परिवार साबित करने में जुटे हैं, क्योंकि खतरे बड़े हैं अगर ऐसा किया नहीं तो। करें तो करें क्या? आपकी कृपा तो सबको चाहिए। सबके काम क्रेडिट का क्रेडिट लेने के चक्कर में जिन मंत्रियों के प्रोजेक्ट का फीता काटते वक्त जिन्हें अब फोटो फ्रेम तक से बाहर कर देते हैं ताकि कैमरों का सारा फोकस सिर्फ और सिर्फ आप पर रहे, वो मंत्री भी बेचारा नंबर बढ़ाने के लिए अपनी प्रोफाइल में लिख रहा है Modi का परिवार। उन्हें पता है कि अगर खुद को Modi का परिवार नहीं कहा तो न तीन में रहेंगे न तेरह में। हां Modi जी, एक बात तो माननी पड़ेगी कि आपने बीते दस सालों में अपने सियासी परिवार का बहुत विस्तार किया है। आए दिन उस परिवार में नए नए सदस्य आप जोड़ते जा रहे हैं। अपने इस परिवार के विस्तार के लिए फॉर्मूला भी आपने जबरदस्त खोजा है। पहले सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स, इन सबको विपक्ष के नेताओं के पीछे छोड़ दो खुला, फिर उन्हें ऐसा विकल्प दो या ऐसी घेराबंदी कर दो या इतना डरा दो कि अगर Modi जी के परिवार में शामिल नहीं होगे तो गए, शामिल हो जाओगे तो जान भी बचेगी, जेल की हवा भी नहीं खाओगे और जो बचा है वो बचा भी पाओगे। वॉशिंग मशीन दिल्ली के बीजेपी मुख्यालय से राज्य की राजधानियों के बीजेपी ऑफिस में ऐसी मशीनें रखी हैं। मेन स्विच आपके और Amit Shah के पास है Modi ji. वॉशिंग मशीन से धुलकर सब झक सफेद होकर आपके पाले में आ जा रहे हैं। इस पर तो हम लोग बहुत बार बात कर चुके हैं। आप और आपके कारकुन जिन नेताओं को भ्रष्ट और घोटालेबाज कहते रहे, उनमें से दर्जनों नेता आपके पाले में आकर आपके परिवार का हिस्सा बन चुके हैं Modi ji. चाहे महाराष्ट्र के एनसीपी लीडर अजीत पवार जैसे नेता हो, जिनके खिलाफ आप खुद सालों तक भाषण देते रहे, उन्हें भ्रष्टाचार के लिए जेल की हवा खिलाने की बात बीजेपी नेता करते रहे। आपके भाषण भी गूगल में दर्ज है Modi ji. महाराष्ट्र के सीएम रहे देवेंद्र फडणवीस तो चुनावों के दौरान जिन लोगों को घोटालेबाज कहकर जेल में चक्की पीसिंग पीसिंग जैसे जुमले सुनाते रहे, वही डबल इंजन की सरकार में पार्टनर है Modi ji. ये तो आपकी माया है। अजीत पवार डिप्टी सीएम है। Modi जी खुद एक सप्ताह पहले अजीत पवार के घोटालों पर भाषण दे रहे थे और एक सप्ताह बाद उन्हें अपने पाले में लाकर कुर्सी दे दी। अब किसका किसका नाम ले? असम के जिस कांग्रेस नेता हेमंत बिस्वा के भ्रष्टाचार के खिलाफ बीजेपी ने मोर्चा खोल रखा था, Amit Shah तक जिक्र कर चुके थे, बड़ा मुद्दा था बीजेपी के लिए, वही हेमंत बिस्वा आपके लाडले सीएम है। बगल में बंगाल है, असम के बगल में, वहां के शुभेंदु अधिकारी से लेकर मुकुल राय और भी कई हैं, एक कल भी शामिल हुए हैं। बीजेपी जिनके खिलाफ भ्रष्टाचार की फाइलें दिखाई करती थी, बीजेपी नेताओं के भाषणों में टीएमसी के वो नेता बड़े विलन की तरह दिखते थे, लेकिन बाद में उन्हीं नेताओं को बीजेपी ने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया और ऊंचे ओहदों से नवाजा। महाराष्ट्र में नारायण राणे, एकनाथ शिंदे, प्रताप सरनायक, भावना गवली, दर्जनों ऐसे छोटे बड़े नेता हैं जो आपकी शरण में आकर आपके परिवार का हिस्सा बन गए और आज सत्ता की मलाई चाट रहे हैं, वरना उनमें कईयों को सलाखों के पीछे जाना पड़ता। तो ये तो आपके परिवार में विस्तार हुआ है Modi ji, इसलिए विपक्ष के लोग कह रहे हैं ये है आपका असली परिवार। आप अक्सर लोकतंत्र का जिक्र करते हैं Modi ji, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम का जिक्र करते हैं, लेकिन आपको पता है Modi ji कि आपको लोकतंत्र में कितना यकीन है, कितना मर्यादाओं का पालन करते हैं। बीते पौने दस सालों में सब कुछ हमने ध्वस्त होते हुए देखा है, संसद से लेकर सड़क तक। संसद में विपक्ष के साथ जो बर्ताव हुआ, चैनलों में जो विपक्ष के साथ बर्ताव होता है, जिसके पीछे डोर तो कहीं Modi ji आपकी, आपकी तरफ से जो डोर खींची गई, जितनी छूट उन्हें दी जाती है। तो इसलिए ये कहना, भाषणों में इस तरह की लफाजी करना, जमीनी हकीकत से उसका कोई रिश्ता नहीं। तो Modi जी, देश की जनता बहुत बारीकी से आपके भाषणों को देखती और सुनती है। और एक बड़ा तथ्य यह भी है कि सैंतीस फीसदी लोगों ने लोकसभा में आपको वोट दिया, तिरसठ फीसदी लोगों ने आपको वोट नहीं दिया। एनडीए को जोड़ लें तो मान लीजिए 43-45%, अगर और कुछ राज्यों के विधानसभा चुनाव को जोड़ लें तो मान लीजिए पचास फीसदी, तो भी पचास फीसदी से ज्यादा लोग आपको वोट नहीं करते हैं। लोकसभा चुनाव में चालीस फीसदी से ज्यादा लोग आपको वोट नहीं करते हैं। वो जिन्हें वोट करते हैं, जिन पार्टियों को वोट करते हैं, उन पार्टियों के लिए कितना, किस तरह से टारगेट करते हैं ये जनता वो भी देखती है। और वो लोग अगर आपको अपने परिवार का मानते हैं, वो मानते हैं कि Modi जी का परिवार मेरा परिवार और मैं Modi जी का परिवार का हिस्सा हूं, तो Modi जी आपको तो सौ फीसदी वोट मिलने चाहिए थे। तो इसलिए कहना 140 करोड़ भारतीय मेरा परिवार है, मैं भी Modi का परिवार, मैं भी Modi परिवार, इस जुमलेबाजी से ज़मीनी हकीकत का कोई रिश्ता नहीं है Modi जी। इस वीडियो को मैं बहुत लंबा कर सकता हूँ, बहुत कुछ है कहने को, लेकिन फ़िलहाल इसको यहीं ख़त्म करता हूँ। मुझे पता है कि चुनाव में अगले दो महीने तक सबसे बड़ा मुद्दा Modi जी आप यही बनाएंगे, बताएंगे, इसी को बनाएंगे। और मैं ऐसे भी कह दूं कि मैं व्यक्तिगत आरोप के पक्ष में मैं नहीं रहता व्यक्तिगत तौर पर। मेरे वीडियो में कई बार मैं कवरेज के दौरान जब यूपी या राजस्थान या अलग-अलग इलाकों में जाता हूँ, बहुत सारे लोग जो पब्लिक होती है वो गुस्से में, आक्रोश में Modi के परिवार के बारे में, Modi की पारिवारिक ज़िंदगी के बारे में, पत्नी के बारे में, वैवाहिक ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ लोग कहते हैं। मैं सिद्धांत चूंकि उससे सहमत नहीं होता हूँ कि ठीक है, एक व्यक्ति का की निजता होती है, मैं उसको कई बार एडिट करता हूँ, ये मेरी राय है। लेकिन जब आप ऐसी बातें करते हैं कि हर भारतीय मेरा परिवार, तो ये भी देखना और समझना होगा क्या वाकई ये सब आपके परिवार के लोग हैं क्या, और उन्हें परिवार मानते हैं क्या, और वो भी क्या आपको अपना परिवार मानते हैं क्या, और वो ना भी माने अगर आप मानते हैं तो उनके साथ सही बर्ताव आप करते हैं क्या। फिलहाल इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। Modi जी फिर मुलाकात होगी, Modi जी को एड्रेस कर रहे हैं आज। नमस्कार।